जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को। बाबा कपाल भैरव को प्रणाम करते हुए आज की इस वीडियो को प्रारंभ करते हैं। जैसे कि मैंने कम्युनिटी में बताया था आप लोगों को कि मैं गृहस्थ तंत्र के ऊपर वीडियोस बनाऊंगा और ये एक सीरीज़ होगी जिसके अंदर एक गृहस्थ व्यक्ति के लिए पूजा पाठ के क्या नियम हैं, साधना के क्या नियम हैं, ये सारी चीज़ें इसमें आपको बताई जाएंगी। उसी कड़ी में ये सबसे पहली वीडियो आज मैं बना रहा हूँ। सबसे पहले हम बात करते हैं कुछ ऐसी भ्रांतियों के बारे में जो एक गृहस्थ व्यक्ति को साधना जगत में जुड़ने से रोक देती है, या ये कह लीजिए कि वो चाहते हुए भी साधना जगत में अपने आप को प्रबल नहीं कर पाता। इसमें सबसे बड़ी एक भ्रांति जो है वो ये है कि यदि एक गृहस्थ व्यक्ति, चाहे वो स्त्री हो या पुरुष हो, अगर वो व्यक्ति साधना करता है, यहाँ साधना का जो मतलब है ना वो आम आदमी के लिए केवल तंत्र होता है, ठीक है। एक आम आदमी को अगर आप बोलो कि साधना करनी है तो उसे केवल इतना समझ में आएगा कि तंत्र करना है, कुछ ना कुछ, कोई ना कोई तंत्र क्रिया करनी है। ये एक भय का वातावरण बना देती है उस व्यक्ति के मन में और उस व्यक्ति के परिवार में, जिसकी वजह से वो व्यक्ति साधना नहीं कर पाता। ये वीडियो उन सभी के लिए है जिनको ये गलतफहमी है कि साधना जो है वो तंत्र मंत्र करना होता है। बहुत सारे लोग हैं जिनके मन में ये भावना होती है कि अगर उनको जब हम बोलते हैं कि आप ये साधना करिए तो उनका सबसे पहला प्रश्न ये होता है कि इससे घर में कोई नुकसान तो नहीं होगा। मैं भी जब किसी को कोई क्रिया बताता हूँ तो उस व्यक्ति का सबसे पहला प्रश्न ये होता है कि इससे मेरे घर पे कोई बुरा असर तो नहीं पड़ेगा, मेरे परिवार पे कोई बुरा असर तो नहीं पड़ेगा, मुझ पे कोई बुरा असर तो नहीं पड़ेगा। जबकि ये बात दुनिया जानती है कि मैं आज तक मेरे यूट्यूब के सारी वीडियोस को आप उठा करके देख लीजिए, मैंने किसी भी वीडियो में कोई तामसिक क्रिया नहीं बताई, कोई बलि नहीं बताई, कोई भोग नहीं बताया, कुछ नहीं। सामान्य मंत्र, सामान्य विधि, सामान्य प्रयोग, मैं यही बताता हूँ सबको। परंतु उसके बावजूद व्यक्ति इस प्रकार का प्रश्न करता है ना, तो फिर मन में एक प्रश्न उठ जाता है कि ऐसा क्यों है कि व्यक्ति साधना को या फिर क्रियाओं को एक गलत दृष्टिकोण से देखता है। आज इस वीडियो में हम लोग इसी के बारे में बात करेंगे और समझेंगे कि इसका क्या कारण है, क्यों एक व्यक्ति को पूजा पाठ करने से रोका जाता है उसके घर में। यदि वो व्यक्ति कोई साधना करता है तो क्यों उसका परिवार उसके आड़े आ जाता है। हम यहाँ पर आध्यात्मिक कारणों की बात नहीं करेंगे कि देवी देवता परीक्षा लेने के लिए घर में माहौल पैदा कर देते हैं या फिर देवी देवता आपके भाव की परीक्षा लेते हैं, ये तो बहुत बार हो चुका है। आज हम लोग समझते हैं कि ऐसा क्यों होता है। इसका कारण केवल इतना नहीं होता कि देवी देवता परीक्षा लेते हैं, इसके कुछ और कारण भी होते हैं। और यदि आप लोग इस वीडियो को पूरा देखते हैं या फिर वो लोग जो इस प्रकार की मानसिकता रखते हैं, चाहे वो आपके परिवार के व्यक्ति हों, चाहे वो आपके मित्र हों, तो उनकी भी जो बुद्धि है वो थोड़ी सी प्रखर होगी और वो इस विषय को अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। और इस विषय पर पूर्ण जानकारी के लिए आप इस सीरीज़ की हर वीडियो को देखिएगा।
और उसको समझने की कोशिश करिएगा, सुनने से केवल नहीं होगा, उसको समझने की कोशिश करिएगा कि मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। गृहस्थी का मतलब केवल मियाँ बीवी नहीं होते, पति पत्नियों को गृहस्थी नहीं बोला जाता है। गृहस्थ का मतलब होता है एक पूर्ण परिवार, जिसके अंदर आपकी माता आती है, आपके पिता आते हैं, आपके भाई बहन आते हैं, आपकी पत्नी आती हैं, आपके बच्चे आते हैं। इस संपूर्ण जो व्यवस्था है इसे गृहस्थी कहा जाता है। और संन्यास उसे कहा जाता है जब आप इन सभी रिश्ते नातों को छोड़ करके एकांतवास करते हैं, या फिर इन सबको छोड़ करके आप एक अलग रास्ते को चुनाव चुनते हैं, जिसके अंदर की फिर आपका कोई से किसी से कोई संबंध नहीं रह जाता, उसे संन्यास कहा जाता है। जब आप अपने परिवार में रह रहे हो तो इसका मतलब आप गृहस्थ हो, आप गृहस्थी में रह रहे हो, आप पारिवारिक हो, ठीक है। तो ये परेशानी केवल मियाँ बीवी के साथ नहीं आती, ये परेशानी आती है उन बच्चों के साथ में भी जिनकी शादी नहीं हुई है, वो साधना करना चाहते हैं और उनके माता पिता उनको रोकते हैं। कभी आपने ये समझने की कोशिश की है कि आपके माता पिता आपको क्यों रोकते हैं? जब मैं छोटा था तब मेरे माता पिता भी मुझे रोकते थे बचपन में, लेकिन आज नहीं रोकते। वास्तविकता में हमारे माता पिता हमें इसलिए नहीं रोकते कि हम लोग साधना करते हैं। वास्तविकता में आपके माता पिता आपको इसलिए रोकते हैं क्योंकि उनको किसी ने ये बोल दिया है कि इस तरीके की चीज़ें करने से घर में दिक्कतें हो जाती हैं, घर में भूत प्रेत आ जाते हैं, घर में बहुत सारी परेशानियां आ जाती हैं। अब इस चीज़ को थोड़ा सा एक्सप्लेन करते हैं। आपकी मम्मी ने आपको बोला कि भैया तू साधना नहीं करेगा, क्योंकि उनके दिमाग में किसी ने उनको बिठा रखा है, किसी ने उनको बोल रखा है कि इस तरीके की जो पूजा पाठ होती है, काले कपड़े पहन करके जो पूजा पाठ करते हैं, ये केवल तांत्रिक करते हैं और वो तांत्रिक जो होते हैं वो गंदे होते हैं, इस किसी तांत्रिक ने इसको बिगाड़ दिया है, ये ऐसी ऐसी बात है। इसीलिए आपकी मम्मी आपको रोकेगी पूजा करने से, और आप साधना करोगे, आप मंत्र जाप करोगे, ठीक है। आप रोक नहीं सकते उस साधना को, तो आप जिद करोगे कि नहीं मेरे को तो करना ही है। अब करना ही है, करना ही है के चक्कर में क्या होता है, लड़ाई हो जाती है। आप मम्मी से जिद करोगे, मम्मी आपको पीट देगी, पापा मम्मी को पीट देंगे और घर का माहौल हो जाएगा ख़राब। अब आपकी मम्मी को क्या लगेगा कि भाई साहब उसने जो मेरे को बोला था वो ठीक ही था, ये ऐसी ऐसी पूजा करा इसलिए घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, जबकि वो ये नहीं देख रही है कि वास्तविकता क्या है। मेरा उन सभी माता पिता को हाथ जोड़ करके ये विनम्र निवेदन है कि अगर आपका बच्चा कोई साधना कर रहा है, कोई पूजा पाठ कर रहा है, तो उसे शांति से वो पूजा पाठ करने दीजिए, ठीक है, पहली चीज़। और उसके वो पूजा पाठ करने के बाद आप अपने घर में ऑब्ज़र्व करिए कि आपके घर में क्या परिवर्तन हुआ है, सकारात्मक हुआ है या नकारात्मक हुआ है। साधना का जो सबसे पहला प्रभाव होता है वो हमारे घर के आसपास के हमारे वातावरण में पड़ता है, जिस वातावरण में हम रह रहे हैं। तो हमारे घर का वातावरण जो है वो सकारात्मक या नकारात्मक रूप से परिवर्तित होगा, और ये सकारात्मक या नकारात्मक रूप से परिवर्तित होना इस चीज़ पर निर्भर करेगा कि आप साधना किसकी कर रहे हो।
आप साधना अगर कोई नकारात्मक कर रहे हो, कोई भूत प्रेत स्त्री होने की कोई साधना कर रहे हो, चुड़ैल, पिशाच, यक्षिणी, डक्षिणी ये कर रहे हो, तो निश्चित रूप से आपके घर का वातावरण जो है वो बिगड़ जाएगा। कारण क्या है कि जब आप यक्षिणी, पिशाचिनी, भूतनी, डाकिनी, शाकिनी, जब आप इनके मंत्र जाप करोगे तो इनके जो गण होते हैं ना, देखिए सबके गण होते हैं, हर बाप का एक बाप होता है, ठीक है, और सबके हर देवता के एक गण होते हैं या दो चार गण होते हैं या लाखों में गण होते हैं, किसी के कम होते हैं, किसी के ज़्यादा होते हैं, और सबके होते हैं। ये साधना का नियम है कि जब किसी भी देवता के मंत्र का जाप किया जाएगा तो उस देवता के गण वहाँ पर प्रकट हो जाएंगे, और अगर नकारात्मक शक्ति के गण प्रकट होंगे तो वो घर का माहौल नकारात्मक कर देंगे, ठीक। परंतु यदि सकारात्मक साधना कर रहे हैं आप, दुर्गा सप्तशती कर रहे हैं, सिद्ध कुंजिका कर रहे हैं, किसी भी तरीके की सकारात्मक साधना कर रहे हैं, तो उस साधना के प्रभाव से आपके घर का माहौल जो है वो सकारात्मक रूप से परिवर्तित हो जाएगा। तो अपने बच्चे को साधना पूरी करने का मौका दीजिए। अगर आपको लगता है कि इसकी साधना की वजह से कोई दिक्कत घर में बढ़ रही है तो बेशक आप उसे साधना करने से रोक दीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु कम से कम उसे करने तो दीजिए, क्योंकि यदि वो साधना खंडित करेगा तो उसके दुष्परिणाम अलग होंगे, वो आपको भोगने पड़ेंगे। कभी भी देवता के कार्य में बाधा नहीं बनना चाहिए, ठीक है, कभी भी इष्ट देवता के कार्य में बाधक नहीं बनना चाहिए, इससे आप लोग भी दोष के भागी बनते हैं। दूसरी बात हम लोग करते हैं उन लोगों की जिनकी पत्नी या पति उनको दुखी करते हैं साधना करते वक्त। सामान्य रूप से जितना मैंने देखा है, जो केसेस मेरे पास आए हैं या जो साधना मैं करवाता हूँ उनके बीच में लोगों को जो अनुभव होते हैं वो इस प्रकार से होता है कि कोई व्यक्ति है, अगर लड़का है तो उसकी पत्नी उसे अचानक से फोर्स करने लगती है, या अगर वो लड़की है तो उसका पति उसे अचानक से फोर्स करने लगता है फिज़िकल कांटेक्ट के लिए, और इससे उसके ब्रह्मचर्य पर बात आ जाती है, ठीक है। अब देखो एक छोटी सी बात बताता हूँ मैं। फिज़िकल रिलेशन के लिए फोर्स केवल वो मियाँ बीवी एक दूसरे को करते हैं जिनकी शादी नई नई हुई होती है। आप लोगों ने कभी ऐसा सुना है कि पैंतालीस या पचास साल के कोई अंकल हैं और उनकी वाइफ उनको परेशान करने लग गई फिज़िकल रिलेशन के लिए कि साधना के बीच में कि नहीं अब मेरे से फिज़िकल रिलेशन मेरे को चाहिए? ऐसा नहीं होता है, ठीक है। तो होता क्या है कि जब ऐसा कुछ होता है ना, तो कभी-कभी ऐसा भी हो जाता है कि व्यक्ति का खुद से मन करने लग जाता है, ठीक है। कभी-कभी व्यक्ति का खुद से भाव उसके जाग जाते हैं कि मुझे कुछ करना है, कुछ तूफ़ानी करना है मुझे।
ऐसी परिस्थिति में व्यक्ति को ये लगता है कि ये उसकी साधना की वजह से है। इसमें केवल 10% रोल आपकी साधनाओं का होता है। मैं आपको ये भी बताता हूँ, ऐसा नहीं है कि ये बात पूर्ण रूप से गलत है, लेकिन इसमें केवल 10% भाग आपकी साधना के कारण होता है, बाकी 90% आपके अपने विचार होते हैं। क्योंकि साधनात्मक ऊर्जा जो होती है या मंत्र की ऊर्जा जो होती है वो सबसे पहले आपके मूलाधार को संचालित करती है। मूलाधार में जब ऊर्जा प्रवेश करती है, मूलाधार जब जागृत होना शुरू होता है या मूलाधार के अणुचक्र या उपचक्र जब जागृत होते हैं तो वो यौन अंगों को उत्तेजित करते हैं, काम काम उत्तेजना को बढ़ाते हैं, ठीक है। परंतु वो केवल उत्तेजित करते हैं, उसके आगे वो कुछ नहीं कर सकते। उसके आगे का सारा खेल आपका दिमाग खेलता है। और लोगों को ये लगता है कि ये उनकी साधना की वजह से हो रहा है पूर्ण रूप से। ये कहना गलत है कि ये पूर्ण रूप से साधना की वजह से, साधना की वजह से है, ठीक है, थोड़ा सा है, लेकिन ये पूर्ण रूप से साधना की वजह से नहीं है। ऐसे समय पर अगर आप अपने विचारों को थोड़ा सा नियंत्रित करेंगे तो आपकी ये परेशानी दूर हो जाएगी, ठीक है। और अगर ये परेशानी ऐसे हो रही है जैसे मैंने शुरू में बताया कि आपके पति या आपकी पत्नी आपको उत्तेजित कर रही है, तो आप लोगों से विनती है कि इस चीज़ को बंद करिए, इस चीज़ को मत करिए, ठीक है। ये व्यवधान आपके द्वारा उत्पन्न किया जा रहा है, ये इसमें किसी दिव्य शक्ति का हाथ नहीं है, ठीक है। और ये कोई साधनात्मक परिणाम नहीं है। अरे यार, सीधी सी बात है, जब किसी कपल की नई नई शादी हुई है, उनकी नई नई उनका विवाह हुआ है, तो ये भावनाएँ साधारण है, ये इनमें कोई बड़ी बात नहीं है, ये होती हैं सबके अंदर, ठीक है। जैसे कि मैंने बोला कि कुछ सत्तर साल का या साठ साल की अंकल जी तो आप अपनी बीवी को बोलेंगे नहीं, ठीक है। ये उत्तेजनाएँ एक युवा व्यक्ति के अंदर होती हैं, इन्हें आप थोड़ा सा नियंत्रित करेंगे तो आपका सारा समाधान हो जाएगा, किसी चीज़ से कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है ना। तीसरी चीज़ जिसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, लोगों को ये लगता है, ख़ासतौर पे परिवार के लोगों को, कि यदि व्यक्ति रात के समय पे कोई साधना कर रहा है तो कुछ गलत ही कर रहा होगा। देखिए, रात के समय साधना करने के लिए केवल इसलिए कहा जाता है क्योंकि उस समय कोई व्यवधान उत्पन्न करने वाला नहीं होता। यदि आप दिन में पूजा करते हैं या साधना करते हैं तो हो सकता है कि आप नहीं कर पाएंगे ढंग से, क्योंकि आपके परिवार में और भी लोग होंगे, वो इधर उधर आ रहे हैं, आपका ध्यान भट भटकेगा। रात्रि का केवल इसलिए बोला जाता है कि आप शांतिपूर्वक ढंग से अपनी साधना को संपन्न कर सकें, इसका और दूसरा कोई कारण नहीं होता, ठीक है। तो ज़रूरी नहीं है कि यदि कोई व्यक्ति रात के समय साधना कर रहा है या रात के समय कोई पूजा कर रहा है या रात के समय कोई हवन कर रहा है तो वो कोई गलत ही चीज़ कर रहा है। आप अपने दिमाग में कोई भी चीज़ कैसे पाल सकते हो बिना उस चीज़ की गहराई को जाने, केवल अपने रूढ़िवादी विचारों के कारण और समाज में फैली हुई कुरीतियों के कारण। मैं मानता हूँ कि समाज में ये चीज़ें फैली हुई हैं बहुत बड़े स्तर पर, परंतु आपने अपने बच्चे को पाल के बड़ा किया है, आपको पता है कि आपका बच्चा क्या कर सकता है क्या नहीं कर सकता, तो आप उसके ऊपर भरोसा क्यों नहीं कर सकते? मैं इस वीडियो में कोई तंत्र मंत्र की बात नहीं करने वाला, ठीक है, क्योंकि ये वीडियो मैं एक सामाजिक रूप से बना रहा हूँ जिसे हर व्यक्ति समझ सके, जिसे हर व्यक्ति देख सके।
इनको, इन, मेरी इन बातों पे आप विचार करेंगे, चाहे आप माता पिता के रूप में ये वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप पति पत्नी के रूप में ये वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप एक साधक के रूप में ये वीडियो देख रहे हैं, तो आप इन बातों से खुद को जोड़ पाएंगे और समझ पाएंगे कि जो मैं कह रहा हूँ वो सही है या गलत है। और सबसे अंतिम बात, जो सबसे अंतिम भ्रांति जिसके बारे में मैं बात करना चाहता हूँ, वो ये है कि एक व्यक्ति को ये बोला जाता है कि यदि आप शादीशुदा हैं तो आप ये साधना नहीं कर सकते, आप पूजा पाठ नहीं कर सकते, क्योंकि आप शादीशुदा हैं। आप कोई भी साधना करेंगे तो आपकी परिवार पे, आपकी पत्नी पर उसका असर पड़ेगा या आपके पति के ऊपर उसका असर पड़ेगा। गृहस्थ व्यक्ति को साधनाओं से दूर करने के लिए ये बात कही गई जाती है, ठीक है, जबकि इसका कोई कारण नहीं है, इसके पीछे कोई ना वैज्ञानिक कारण है, कोई सैद्धांतिक कारण है, ना कोई ऐसी वैसी बात है, ठीक है। जबकि वास्तविकता ये है कि एक पत्नी का पति और एक पति की पत्नी उसका अर्धांग होते हैं, ठीक है। जब तक ये लोग आपस में एक साथ साधना, पूजा पाठ, हवन नहीं करेंगे, तब तक अकेले के किए हुए का कोई मोल नहीं है, ठीक है। तो आप लोग बेफिक्र होकर के साधनाएं करिए, आप लोग बेफिक्र होकर के अपने बच्चों को साधनाएं करने दीजिए, ठीक है, और उनको मत रोका करिए इस चीज़ से, ये कोई गलत चीज़ नहीं है। तो आज की इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आप लोगों को कैसी लगी इसे मुझे बताइएगा, और जिन लोगों को ये समस्याएं हैं, जो लोग इस मानसिकता से पीड़ित हैं, उन लोगों तक ये वीडियो पहुंचाइएगा। और आने वाली वीडियोस के लिए या अगर आपका कोई प्रश्न है तो आप वो प्रश्न जो है वो डिस्क्रिप्शन में, कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा उन वीडियोस में उनका उत्तर देने की। और क्या आप लोग जानना चाहते हैं गृहस्थ तंत्र के बारे में, वो भी आप लोग बताइएगा मुझे, जिससे कि मुझे वीडियो बनाने में आसानी हो। तो अभी के लिए इस वीडियो को मैं यहीं रोकता हूँ, अपनी वाणी को यहीं विराम देता हूँ। बाबा कपाल भैरव की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे, माता महाकाली की कृपा आप सबके ऊपर बनी रहे। जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को।